एक ग्लास में थोड़ा सा पानी ले लिया, एक कागज़ ले लिया, यह दिखाने के लिए कि ग्लास के ऊपर कोई भी ग्लू नहीं है, कोई ग्लू गम कुछ भी नहीं है जिस पे हम इंसेंस स्टिक को चिपका देते। देखिए ये पेपर जो है पूरा क्लीन है, इसमें अगर ग्लू होता तो इससे चिपक जाता। ये इंसेंस स्टिक है, इसमें भी ग्लू इस्तेमाल नहीं किया गया है, अदरवाइज़ ये पेपर गीला हो जाता। अब हम ये एक फॉर्क और एक स्पून ले रहे हैं, इन दोनों को मिला के मुझे एक सिस्टम बनाना है जिसको मुझे बैलेंस करना है ये ग्लास के रिम के ऊपर। तो हमने एक सिस्टम बना लिया और ये ये हमारी अगरबत्ती है, इसको हम इस पे लगा देते हैं। अब हमें इसको ग्लास के रिम पर बैलेंस करना है, लेकिन ये थोड़ा सा मुश्किल काम है बिकॉज़ ये अगरबत्ती जो है वो बहुत ही हल्का फुल्का है, पर ये काटलरी सेट जो है फॉर्क और स्पून ये तो काफ़ी भारी है उसके हिसाब से। सो ये एकदम से बैलेंस नहीं होगा, थोड़ा टाइम लगेगा बिकॉज़ इसका सेंटर ऑफ़ मास एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे हम पहले ही बार में साइकिल पे नहीं चढ़ सकते, हमको प्रैक्टिस करना पड़ता है। लीजिए ये बैलेंस हो गया। अब देखिए इस पर कोई सपोर्ट नहीं है, फॉर्क के अंदर आ, मतलब कि नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, स्पून के नीचे भी हमने कोई सपोर्ट यूज़ नहीं किया, ये पूरा हवा में है और ये पूरा इंसेंस स्टिक के ऊपर ही बैलेंस है। एक सिंगल पॉइंट पे, ग्लास के रिम के ऊपर एक सिंगल पॉइंट है जिसको पिवोट कहते हैं, जिस पर सेंटर ऑफ़ मास है ये पूरा सिस्टम का। अब हम ये अगरबत्ती जला देते हैं, आइए देखते हैं क्या होता है। आगे से अगरबत्ती जला दिया, बहुत अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू आ रही है इसकी। थोड़ी देर में ये ऐश हो जाएगा, जलकर पूरा राख हो जाएगा। हमने ये इंटेंशनली पूरा जला दिया ताकि एक्सपेरिमेंट जल्दी जल्दी हो जाए। फिर से दोबारा जला रहे हैं एक्सपेरिमेंट को ज़रा क्विकली करने के लिए। अभी आगे से देखिए, ये सामने से ये थोड़ा राख ऑलरेडी होना चालू हो गया। हाँ, ये थोड़ा चालू हो गया राख होना। अब अगर हम इसको पीछे से भी जला देते हैं तो क्या होने वाला है, आइए देखते हैं। एक सिंगल पॉइंट पे बैलेंस है ये अभी। अभी इसको पीछे से भी जला दिया, क्या होगा, ये ग्लास क्या टूट जाएगा फायर की वजह से?
और क्या ये जल जाएगा तो काटलरी सेट क्या गिर जाएगा प्लेट के ऊपर? आइए देखते हैं क्या होता है। लीजिए, ये तो पूरा ही जल गया। ये भी राख हो, हो राख होना शुरू हो गया। I am sorry for stumbling. देखिए, अब एक सिंगल पॉइंट पे ये पूरा सिस्टम बैलेंस है। दोनों तरफ से कुछ भी नहीं है। मासेस, इसका जो मास है वो आगे की तरफ से पीछे की तरफ से अगरबत्ती का दोनों ही रिड्यूस्ड हो गया है। कोई सपोर्ट नहीं है, स्पून के नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, फॉर्क के नीचे कोई सपोर्ट नहीं है। सिर्फ जो पीवोट जो है, मतलब कि जो पॉइंट ये ग्लास के रिम के ऊपर रेस्ट कर रहा है, वो सिंगल पॉइंट जिसको हम पीवोट बोलते हैं, वही इसका सेंटर ऑफ़ मास है और वो अभी स्टेबल है, इसलिए ये सिस्टम गिर नहीं रहा, एक सिंगल पॉइंट पे बैलेंस कर रहा है। Thanks for watching.